तो हम किला घूमते घूमते अभी एक देवस्थान दिख रहा है यहाँ पर, और यहाँ पे एक दादा है जो शायद भूमिका है, तो हम दादा से भी थोड़ी जानकारी लेंगे इस किले के बारे में और ये किस पेन स्थल है, क्या देव स्थल है, इसके बारे में हम जानकारी लेंगे। दादा ये देव स्थल ऊपर भी हमको अभी जस्ट दिखा था, आपको वीडियो में भी दिखा देंगे। ऊपर भी एक चंडी देवी का ऐसा कुछ लिखा है वहाँ पर बोर्ड में, और हम दादा से पूछते हैं कि, कि किस देवी का स्थल है और राजाओं का देवी स्थल है कि आप अभी बनाए?
ये <clears throat> जो राजा ने जो किला बनाया, ये माता जी ने बनवाई, चंडी माता है।
जी जी
तो ये पूजा करने का स्थान है और वो माता जी का बैठने का स्थान, वो चारों तरफ देख रही थी।
हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा, ये किला देवी जी ने राजा राजा से बनवाई।
राजा से बनवाई।
अच्छा, उनकी कुल देवी थी कि ये, और कुल देवी थी तो इनका नाम क्या था कुल देवी का, इसके बारे में आप थोड़ी सी जानकारी बता सकते हैं?
ये चंडी देवी, हाँ,
चंडी देवी। चंडी देवी उनकी राजा की कुल देवी थी।
कुल देवी थी।
तो दादा यहाँ पे कौन कौन से राजाओं ने राज किया था, इसके बारे में आपको थोड़ी बहुत जानकारी है? और आप यहाँ पे कब से पूजा कर रहे हैं?
हाँ, तो मैं बहुत दिन से पूजा कर रहा हूँ और मैं पहले पूजा करके और चला जाता था।
अच्छा अच्छा जी
अभी एक साल पहले से माता जी से ऐसा आदेश हुआ कि तेरे को यहीं रहना है, तेरे को खाना मिले या ना मिले पर यहीं रहना।
जी हम्म अच्छा अच्छा
तो ये शाम तक रहता हूँ, पाँच बजे चला जाता हूँ।
अच्छा अच्छा, मतलब ये आप यहाँ पे सेवा करते हैं कुल मिला के, आपको ऐसा संकेत आया, ये जिस तरह भी संकेत आया होगा कि माता जी की आपको सेवा करना है।
हाँ। हम्म हम्म हाँ
आपके मतलब आपसे पहले भी और कोई आपके करते थे या आप ही शुरू किए?
हाँ हाँ मैं मैं भी कर रहा हूँ और इसके पहले भी करते थे और हमारे वंशज के लोग हैं वो भी वो भी ध्रुवे परिवार से थे, मैं भी ध्रुवे परिवार से हूँ।
जी जी जी
तो हमारे ध्रुवे का खानदानी से जैसा यहाँ से ये राजधानी जैसा ही टूटा तो राजा महाराजा ने ये ध्रुवे परिवार को सौंप के गया था।
जी जी अच्छा, मतलब जो राजा थे वो कौन से परिवार से, इसकी जानकारी आपको पता है?
वही के परिवार से है अभी।
अच्छा अच्छा, वही के परिवार जो छह देव में आते हैं, आपको जानकारी होगी।
हम्म
तो और सात देव वाले को पूजा स्थल पे आपको सौंप कर गया यहाँ से जब राजपाट छोड़ के गए।
सौंप कर गया। हाँ
अभी राजा के कोई वंशज वगैरह है क्या नहीं है, इसके बारे में आपको कुछ जानकारी है?
है है आते हैं आते हैं
जी, राजा कहाँ की वंशज कहाँ पे रहते हैं?
नागपुर में, और नागपुर में भी किला है उनका।
नागपुर में। अच्छा अच्छा
और ये, ये भी किला बना है और नागपुर में भी किला बना है।
जी जी
तो जाटवा राजा भंडारा का भी किला में राज करता था, हरियागढ़ का किला में भी राज करता था और देवगढ़ में भी राज करता था।
जी जी
जाटवा राजा का दो समाधि है,
जी
देवगढ़ में भी समाधि है, हरियागढ़ में भी समाधि है।
जी
और ये छिंदवाड़ा से आगे पंद्रह किलोमीटर
जी।
वहाँ जन्म स्थल है जाटवा।
अच्छा।
हाँ, मैंने देखा हूँ, देखी हुई बात बता रहा हूँ मैं, सुनी सुना।
अच्छा पंद्रह किलोमीटर ये सिंगोड़ी रोड पे पड़ता है जो यहाँ पे।
हाँ हाँ, सिंगोड़ी रोड पे।
अच्छा, उसका गांव का नाम मुझे भी याद नहीं आ रहा है।
राजा को
राजा खो, राजा खो में राजा जाटवा साहब का जन्म स्थल है और इनका दो अपना क्या समाधि स्थल है।
जन्म स्थल, समाधि, यहाँ पे भी समाधि स्थल है देवगढ़ में, और हरियागढ़ में भी है।
अच्छा जी। हरिया हरियागढ़, हरियागढ़ ये जुन्नारदेव तरफ पड़ता है, हृदयगढ़।
ये अपने दमुआ से दस किलोमीटर इधर पड़ता है।
अच्छा, मैंने ये भी सुना था दादा यहाँ से कोई गुप्त रास्ते गए हैं जो, तो ये रास्ते आपको कुछ पता है कि कब से बंद?
हाँ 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 हाँ, ये गेट है ना ये इधर, हाँ वही गुप्त रास्ते है।
अच्छा अच्छा, हाँ, अच्छा
तो वो हरियागढ़ भी निकलता था और रैनीगढ़ भी निकलता था, हृदयगढ़ भी निकलता था, राजा मंडलागढ़ भी निकलते थे।
जी, अच्छा,
उनको जहाँ जाना तो गुप्त रास्ते चले जाते।
जमीन के अंदर से रहते थे।
हाँ,
देख सकते हैं यहाँ पे दादा ने जिस तरह से बताया है, ये दादा आपने सुने थे, ये आपके पूर्वजों ने बताए थे, या आपको पता था इसके बारे में जानकारी कैसे पता चली?
पूर्वज लोग बताते थे, वो अपने को याद है।
अच्छा, उस समय जो राजा महाराजा के समय में रहे थे उन पूर्वजों ने आपको बताते हैं कि यहाँ से कोई गुप्त रास्ते भी थे जो बंद हो चुके।
हाँ बता, हाँ, अब वो रास्ते लिखित में नहीं है।
हम्म, अच्छा अच्छा,
हाँ
मैंने भी यहाँ का जैसे बोर्ड में सामने पढ़ा था कि वहाँ पे इस किले का कोई विशेष लिखित प्रावधान नहीं मिलता, मतलब कोई लिखित।
हाँ, नहीं नहीं नहीं, विशेष लिखित नहीं मिलेगा, इतिहास मिलेगा सिर्फ।
अच्छा जी, इतिहास है आपको कैसे पता चलता है कि इतिहास था कि कोई गाने?
हाँ, यहाँ से गेट है है ना, ये तो बंद हो गया।
जी जी
हरियागढ़ जाओ तो वहाँ गुफा मिलता है।
जी,
हाँ, वहाँ पचास आदमी बैठ सकते हैं, इतना बड़ा गुफा है।
अच्छा
तो ऐसे हर जगह जगह जहाँ भी राजा महाराजा को जाना रहता था तो वो अंदर गुप्त रूप से चले जाते थे।
अच्छा अच्छा। तो दादा ये से जो देवगढ़ किला है इसका राज क्षेत्र कहाँ तक था? जैसे आप बता रहे हैं हृदयगढ़, हरियागढ़, वो इधर कहाँ बता रहे हैं भंडारा, नागपुर, तो इनका राज्य क्षेत्र कहाँ तक फैला था, ये इसका कुछ आपको जानकारी है क्या?
जी हाँ हाँ हाँ,
क्या मैं जहाँ तक बोल रहा हूँ कि वहीं तक फैला था, जैसे भंडारा भी आप बता रहे हो।
आप जी जी। तो ऐसा भंडारा के किला जाटवा राजा का था, देवगढ़ का किला जाटवा राजा का, हरियागढ़ का किला हृदयगढ़ का, इधर हर्रई का राजा हो गया।
जी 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 जी
हर्रई का राजा उधर कहाँ तक था ये नहीं पता।
जी जी
फिर मंडला का राजा उधर राजपाट करता है ना।
जी हाँ
तो ये बावन गढ़ों में मुख्य राजा देवगढ़ का था उस समय में।
जी, अच्छा,
आज का नियम कहाँ बन रहा है?
दिल्ली में, भोपाल में।
दिल्ली में, भोपाल में बन रहा है।
हम्म, हाँ,
जब गोंडवाना राज था, गोंडवाना शासन था, तो देवगढ़ का राजा राजपाट जो नियम बना दिया वो पूरा देश विदेश में फैल जाता था।
अच्छा, जो बावनगढ़ थे।
बावन गढ़ थे, तो बावन गढ़ का मेन गढ़ ये देवगढ़ है।
अच्छा,
तो यहाँ पे जहाँ पे जाओ, इधर जंगलों जंगलों में पहाड़ों में हर जगह देवस्थान मिलेंगे, इसलिए इसका नाम रखा गया देवगढ़। ये देवतन का गढ़ है,
अच्छा, वो मेन गढ़ भी है।
मेन गढ़ भी है और देवतन का गढ़ भी है।
अच्छा, मतलब जो गोंडवाना के बावन गढ़ रहे उस गढ़ों में से मेन गढ़ ये था।
जी जी,
फिर पर मैंने कहीं ये भी पुस्तकों में पढ़ा कि मंडला बाद में बना था, जो मंडला का गढ़ है वो भी मेन स्थल था गोंडवाना का, उसका जो मंडला का था और जबलपुर का था, तो वो मेन था क्या ये मेन था?
ये था। हाँ हाँ, मेन ये है।
अच्छा,
बाकी गढ़ तो वह पूरा पूरे गढ़ मेन है, लेकिन सबसे मेन गढ़ ये है देवगढ़।
हाँ, अच्छा, देवगढ़। हाँ। और ये देवगढ़ इसलिए नाम भी पड़ा है क्योंकि इसके आइट साइड सारे क्षेत्रों में, पूरे पहाड़ियों में देवगढ़ है, मतलब देव का स्थान है, इसलिए देवगढ़ का नाम पड़ा है।
हाँ, देवगढ़ देव का स्थान।
ठीक है। और दादा मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि जिस तरह से ये पूरा खिसल रहा है, मतलब पूरा तहस नहस हो रहा है, तो आप देख सकते हो, देखिए पूरा मतलब टूट रहा है फूट रहा है, तो इसमें कोई सरकार ध्यान नहीं देती कि क्या कारण है कि संरक्षण नहीं हो पा रहा।
हम्म, हाँ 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 हाँ।
और हम नीचे से जैसे देख के आए कि वहाँ पर नीचे हमसे पार्किंग का चार्ज लिया जा रहा है, पच्चीस रुपए हम पार, पार्किंग का चार्ज दिए, मतलब पैसा ले रही सरकार, परंतु विकास और ये मतलब विकास तो क्या ही बोले, संरक्षण कर दो, मतलब उसको सुरक्षित तो कर दो, विकास तो ना करो, उसको जो टूट रहा है फूट रहा है उसको संरक्षण देना चाहिए।
हाँ। हम्म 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 हम्म
अभी वर्तमान में बहुत सारी टेक्नोलॉजी आ गई, सीमेंट वगैरह सब कुछ है, बाकी किले मिले महल सब सुरक्षित दिखते हैं, परंतु तुम्हारा ये देवगढ़ का किला क्यों सुरक्षित नहीं दिखता, इसका क्या कारण है?
हम्म हम्म हाँ, ये तो इसका कारण यहाँ पे बेटा अब ज़्यादा तो नहीं बता सकता मैं ना।
हम्म
यहाँ पे क्या है, ये अभी पिछले बार यहाँ पे पचास करोड़ रुपए आए थे, हमारे गांव के लोगों ने ध्यान नहीं दिया इस बात को, है ना।
हम्म अच्छा अच्छा
अब ये टूटते हुए चला जा रहा है, है ना।
जी,
अब कुछ गांव के लोगों, गांव इस देवगढ़ पंचायत के लोग कुछ ध्यान दे और कुछ मांग करे शासन से कि हमारा देवगढ़ किला इस प्रकार होना चाहिए, तो शासन करेगा।
हम्म
ये बात है दादा।
अच्छा,
तो शासन तो सोचता है कि ये कब टूट रहा है।
मतलब गांव
पहले मेरी बात को याद रखना, शासन सोच रहा है कि ये कब टूट, कब खत्म हो जाए।
जी, कब खत्म हो जाए,
अभी हिंदू राष्ट्र घोषित घोषित किए और ये होने वाला है,
जी, अच्छा
होने वाला है और ये हो जाएगा।
जी, जी,
अभी हिंदू राष्ट्र जैसे घोषित हुआ, सोच लेना कि भागने को रास्ता नहीं मिलेगा।
हम्म जी, कुल मिला के सिविल वॉर मतलब अपने लोगों में लोगों में लड़ाई होगी।
हम्म लोगों लोगों में लड़ाई तो होगी होगी।
हम्म
अपने लोग जो है ये पीले गमछा वाले दिखे, गोंड है बेटा तो आदिवासी है, है ना।
हाँ हाँ हाँ
आदिवासी चलो काम करो हमारा, गुलामी करना पड़ेगा, गुलामी का जिंदगी जीना पड़ेगा।
जी,
तो हमारा भाषा को जिन, जिंदा रखना है, हमारा धर्म संस्कृति को जिंदा रखना है तो गोंडी भाषा आपको प्रयास करना पड़ेगा। गोंडी भाषा प्रयास करना पड़ेगा और मेहनत करना पड़ेगा। मेहनत ज़्यादा नहीं करना है, माँ बाप का सेवा करना है।
जी।
सुबह जैसे ही सोते उठे माँ बाप का पैर पड़ना है, माता पिता का पैर पड़ना है, और दूसरा बात धरती दाई का पैर पड़ के अपना काम में लगना है। इतना काम तुम लोगों को करना है।
जिस तरह के उन्होंने उन्होंने
हाँ, और यही यही बात सभी को बताना है, अपने समाज को, ठीक है।
इन्होंने बहुत अच्छा संदेश एक दिया है कि जिस हिसाब से अभी इन्होंने बोला हिंदू राष्ट्र की बात, तो सरकारें तो बड़ी ध्यान देती है हिंदू राष्ट्र और ये वो। अभी वर्तमान में राम भगवान का मंदिर बना, परंतु ये भी एक देवस्थल है। जैसे राम भगवान को आप देव मान भगवान मानते हो, उसी प्रकार से ये चंडी देवी का भी एक देवस्थल है। इसको संरक्षण करना चाहिए सरकार को, और मैं यहाँ से और करना भी चाहिए और करते रहना चाहिए। दादा ने बहुत सारी चीज़ें बताई कि आप उस चीज़ों को फॉलो करो, क्योंकि अभी गृह युद्ध जैसा ये माहौल, सरकार से दादा भी डर रहा है कि किस तरह के वर्तमान में भारत में क्या हो रहा है। और जी दादा, आप कुछ बोलना चाह रहे हैं?
एक बात बता रहा हूं मैं,
जी।
राम क्या हो गया
हम उसका बारे में हम
बताओ तो।
भगवान।
नहीं हम, हम
राम भगवान वास्तव में भगवान है?
अब उसके बारे में हम आपसे
नहीं, वास्तव में भगवान है क्या राम?
मुझे इसके बारे में जानकारी नहीं दादा।
तुमने बोले यार बेटा, इसलिए पूछ रहा हूं मैं कि राम भगवान है क्या।
नहीं, वो आपकी बात आपकी सही है, मैं तो हाँ।
मैं
हाँ
आपको एक ये बता रहा हूँ, इसका निर्णय फैसला बता रहा हूँ।
जी, जी।
राम ने किसको मारा?
रावण को।
रावण को भी मारा, मेघनाथ को भी मारा,
जी, जी,
और बाली को भी मारा, सुग्रीव को नहीं मारा।
जी। नहीं।
सुग्रीव को क्यों नहीं मारा?
मित्र थे वो मित्र थे।
ना, मित्र थे तो बाली और सुग्रीव भाई भाई है ना, बाली और सुग्रीव भाई भाई थे, ठीक है।
जी। जी, हम्म, जी,
तो जब वो भगवान था, वो लिखित में देख रहे हैं हम लोग, वो देखने नहीं गए उधर क्या हुआ।
हाँ।
रामायण उन लोगों ने नहीं छापे है, है ना, इतिहास उन लोगों ने नहीं बना है।
जी, हम्म, जी।
हम वो इतिहास का पढ़कर और उसकी हम तुलना कर रहे हैं, हमने देखने हम कहीं देखने नहीं गए। राम जब भगवान था तो बाली को और सुग्रीव को क्यों नहीं पहचाना? दोनों भाई भाई, एक से चेहरा और एक से शकल थी उनका।
जी।
तो उनने क्या किया, पहले
हम्म,
सोचा कि मेरे को बाली को मारना है, सुग्रीव को बचाना है, क्योंकि मेरा दोस्त है, है ना, तो दोस्त को बचाना है और दुश्मन को मारना है।
हम्म। जी।
तो एक भाई दोस्त था, एक भाई दुश्मन था। तो जब उनने तीर ताना तो पहचान नहीं पाया कि ये बाली है कि ये बाली है, ये सुग्री है कि ये सुग्री है, पहचान नहीं पाया।
हम्म।
तो फिर क्या बोला सुग्रीव को कि यार सुग्री एक काम करो, ये माला लेके आओ, ये माला डाल कर लड़ना तो मैं तेरे को बचा दूंगा, नहीं तो धोखे से मैं बाली को ना मारते हुए मैं तेरे को मार दूंगा तो ये धोखा हो जाएगा।
हम्म। जी। तो आप हमारे दर्शक लोग बता सकते हैं कि क्या कारण था जब भगवान?
तो जब ये भगवान थे
जी।
तो ये बाली को और सुग्रीव को तो बिना स्तर का पहचान लेना था।
जी।
सही बात है, गलत है?
जी।
और नहीं तो हमारी चंडी देवी में आज इतनी शक्ति है यहाँ, वो हम हम उसके भक्त हैं।
जी।
हमको कोई कहते हैं,
हम्म।
कौन सा गाँव आपका?
हम छिंदवाड़ा से आए।
छिंदवाड़ा से।
जी।
छिंदवाड़ा में किधर मकान है, क्या है,
हम्म।
है ना, वो हमने नहीं देखे।
जी। जी।
लेकिन चंडी दाई का आशीर्वाद से हमको ऐसा मतलब उसका मार्गदर्शन होता है, हम चाहे हमने हाथ में नींबू लिए या दाना लिए, देखते हैं कि फलानी जगह तेरे घर में ये चीज़ है और वो है, वो बता देते।
जी। हम्म। जी।
तो भगवान किसको माने हम?
दादा, मैं जैसे आप लोग आप बता रहे कि मैं भी ऐसा बता देता हूँ, ऐसे ही हमारे पास एक बाबा जी का नाम बड़ा चलता है, बागेश्वर बाबा धाम, आपने कभी देखे होंगे, सुने होंगे, वो भी बता देते बोले, तो आप भी ऐसा बता देते, तो उन लोगों का तो बहुत फेमस है।
हम्म हम्म हाँ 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 हाँ
आप आप लोगों का तो वो लोग तो बहुत टीवी में और इसमें बहुत आते हैं।
हाँ तो हाँ
आप आप लोग भी बता देते, पर आप लोग टीवी और इसमें नहीं आते इसलिए।
नहीं तो हम नहीं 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 हमको टीवी से और वो मोबाइल से हमको मतलब ही नहीं।
अच्छा,
हम्म हम वो टीवी,
पर बता आप भी सकते हैं, हो सकती है आपके पास भी है, हो सकती है आपके पास भी बता।
हमारे पास शक्ति नहीं है,
हाँ, अच्छा, चंडी देवी के पास।
चंडी देवी के पास शक्ति, शक्ति उसके पास है, हमारे पास क्या है?
जी,
हमारे पास कुछ नहीं है।
बस मार्गदर्शक है आपका।
मार्गदर्शन वो चंडी माता बताएगी, बताएंगे हम कि फलानी जगह ऐसा तेरे घर में ये हुआ था और ऐसा ऐसा गलती हुआ था, हम इतना बता सकते।
हम्म। हम्म। जी। जी, मैं वापिस आपसे किले में आऊंगा दादा, जहाँ पर एक हम वही के हैं।
हाँ, क्या सरनेम लिखते हो? वही के।
जी।
हाँ, मैं दुर्वे हूँ।
हाँ जी दादा, मैं एक बात पे आना चाहूँगा।
हम्म
यहाँ पर एक बड़े नेता माने जाते हैं, कद्दावर नेता मध्य प्रदेश के और भारत की राजनीति पर, कमलनाथ जी।
हम्म हाँ। हाँ।
तो कमलनाथ जी का विकास मॉडल बहुत बड़ा, बहुत बढ़िया विकास है बोलते हैं, पूरा छिंदवाड़ा में विकास है। परंतु मैं यहाँ पे जो किला महल में आया हूँ तो यहाँ पर तो मुझे दिख नहीं रहा कि कारण क्या है कि बड़े नेता होने के बाद कमलनाथ जी ने कोई इस किले का कोई संरक्षण नहीं दिया। लगभग तीस चालीस सालों से यहाँ पे राजनीति में है, आप भी जानते होंगे। तो यह संरक्षण क्यों नहीं दिया, क्या कारण है? उन्होंने अपने सांसद भी रही कई सालों से और विधायक भी है और अभी वर्तमान में मुख्यमंत्री भी बने थे कुछ समय पहले और अभी विधायक है शायद।
अब विधायक रहेंगे वो तो उसने तो इस्तीफा दे दिया है, वो जो भी है उनका वो जाने, अब वो उतना वो नेता है, है ना, वो नेता है, हमको नेता से नहीं जरूरत,
जी। नहीं नहीं तो नेता देखो दादा स, जी संरक्षण तो करना पड़ेगा ना। जी। तो इसको कौन इसको कौन सुरक्षित रख सकता है? ये कभी खत्म हो जाएगा, इसको कैसे कैसे सुरक्षित रख सकते हैं आप?
उसको सुरक्षित हमें लोग रखेंगे,
आप जैसे बोल रहे हैं पचास करोड़ रुपए आया था, पचास हजार भी यहाँ पे खर्च हो जाता तो मुझे नहीं लग रहा कहीं पचास हजार, क्योंकि जो चढ़ने के रास्ते आए वो भी रास्ता पूरा कच्चा, कोई सीढ़ी वगैरह कुछ नहीं बना, ना कोई पानी की व्यवस्था, ना पानी पीने की व्यवस्था है, ना कुछ है।
वो नहीं बनेगा बेटा, वो नहीं बनेगा, वो कुछ होने वाला नहीं है।
पर मैं बहुत सारे किले महल जैसे ग्वालियर का किला महल घूम के आया हूँ, वहाँ भी चमचमाते हुए लाइट लगे हुए, चमचमाते हुए पूरी संरक्षित है दीवारें, पर यहाँ नहीं है।
हाँ। हम्म
इसका कारण तो नेता ही लोग होंगे ना, वहाँ पे विकास है, यहाँ पे विकास नहीं है, मतलब वहाँ पे संरक्षित है, यहाँ पे नहीं।
हाँ, वो सब जगह विकास होगा लेकिन देवगढ़ में विकास नहीं होगा।
कारण क्या है दादा, कारण क्या है?
बताया ना, हमारे लोग नहीं चाहते विकास करने, तो फिर उनको क्या जरूरत है, कमलनाथ को क्या जरूरत है, शिवराज चौहान को क्या जरूरत है, नरेंद्र मोदी को क्या जरूरत है?
जी
जब हमारे लोग नहीं सुधर रहे तो उनको क्या जरूरत है?
गांव के लोग आवाज़ उठाएंगे तो वो तो करेंगे।
मतलब जो अपने लोग हैं वही लोग इसका विकास नहीं चाहते, वही इसी लोग इसी इसके लिए कोई बड़ी आवाज नहीं उठाते। मैंने भी आज तक किसी नेता को नहीं देखा कि इसके लिए आवाज उठाया हो। और यहाँ पर ये पांडुरना विधानसभा में आता था, पांडुरना विधानसभा भी आदिवासी रिजर्व सीट है और यहाँ पर विधायक हमारे नीलेश उइके जी है, उन्होंने भी यहाँ पे कुछ हाँ
हाँ, वो क्या करेगा, वो तो कमलनाथ के हाथ के नीचे, पैर के नीचे दबा है वैसा, वो क्या करेगा, वो कुछ नहीं कर सकेगा।
तो पर उनके तो किला है ना दादा, आदिवासी हो गोंड है, गोंडवाना का किला है, तो उसको संरक्षण देना चाहिए, नेताओं को तो आना चाहिए आगे, नहीं आ पाएंगे।
हाँ। हम्म नहीं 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 आएगा। यदि वो इस चीज का मांग करेगा तो कमलनाथ उसको गोली चला के मार डालेगा।
अच्छा
समझ रहे की बात को?
जी, मतलब कमलनाथ जी भी इसका विकास नहीं करना चाहते, कुल मिला के ऐसा है।
हाँ, कोई नहीं चाहते, जब हमें लोग नहीं चाहते तो कमलनाथ को क्या जरूरत है?
<laughs> अच्छा
तो ठीक है यार बेटा, बहुत हो गया कल।
हाँ जी बिल्कुल दादा, यहाँ पर हम आप सभी दर्शकों से कहते हैं कि इसका संरक्षण करना जरूरी है। आप लोग आकर आवाज़ उठाइए और समाज की एक आवाज़ बनिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय जोहार, नमस्कार।